नहीं उड़ते। हमारा अपना नाम ही काफ़ी है।
दोस्तों, ये वायरल फ्लैग नेम आर्ट वाली अपनी वीडियो क्रिएट करना चाहते हो तो आज इस वीडियो में बताऊँगा कि आप कैसे क्रिएट कर सकते हो। और वीडियो को पूरे ध्यान से देखना, एक एक डिटेल्स मैंने वीडियो में बताई है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपकी वीडियो आसानी से रेडी हो जाएगी। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। सबसे पहले पिक्सार्ट एप्लीकेशन ओपन करना, यहाँ पे आप बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे जाना और यहाँ से कोई सा भी कलर एक बैकग्राउंड सेलेक्ट करना। अपन यहाँ से येलो कलर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसको क्रॉप करके हम थंबनेल का साइज़ का कर देंगे, ठीक। उसके बाद से टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जाएँगे और यहाँ पे आपको अपना टेक्स्ट लिख देना है। जैसे यहाँ पे हम Rajan लिखेंगे और उसके बाद से नीचे आपको फॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप फॉन्ट चेंज कर सकते हो। तो सिंपल से देखते हैं हम यहाँ पे कोई अच्छा सा फॉन्ट, तो ये मुझे सही नहीं लग रहा है। सिंपल जाएँगे हम यहाँ पे और सर्च कर लेते हैं एक ब्रश फॉन्ट। सिंपल से हम यहाँ पे ऊपर सर्च वाले ऑप्शन पे जाएँगे और यहाँ पे आपको लिख देना है ब्रश और लिख कर सर्च कर देना है। यहाँ पे देखो बहुत सारे फॉन्ट मिलेंगे, इनमें जो अच्छा लगेगा वो सिलेक्ट करना। मैं ये वाला सिलेक्ट करता हूँ। आपने अपना नाम लिखा, उसके बाद से आपको डिजाइन करना है, डिजाइन करना, फिर सेव करना। अब सेकेंड आपको गूगल पे जाना और यहाँ पे आपको सर्च करना है फ्लैग वेवर, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिख के ये सर्च करोगे, यहाँ पे आपको एक लिंक मिल जाएगा फर्स्ट वाला, आपको इसको ओपन करना है। यहाँ पे आपको पहले ही फ्लैग दिख जाएगा, जैसे देखो ये फ्लैग है, तो आपने इसको डबल फिंगर से टैप करना है और इसको बीच में लेके आ जाना है और छोटा बड़ा डबल फिंगर से कर सकते हो। तो हमें यहाँ पे अपना नाम लगाना है, तो नीचे देखो वेब दिख रहा है और फाइल दिख रहा है, तो आपको फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप अपनी गैलरी में जाना और यहाँ से अपनी जो फोटो है सेलेक्ट कर लेना। अब देखो ये हमारी फोटो आ गई। अब हमें जो फ्लैग का बैकग्राउंड है वो चेंज करना है। ऊपर आपको थ्री लाइंस दिख रहा है, उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको और भी कई सारे कस्टमाइज के ऑप्शन मिलेंगे, तो हमें बस बैकग्राउंड चेंज करना है। नीचे आपको सीनरी का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है। अब इसमें पहले दिए बैकग्राउंड सेलेक्ट कर सकते हो या फिर कस्टम में जाना और यहाँ से आपको ग्रीन कलर सेलेक्ट करना, जिससे हम इसका जो ग्रीन कलर है वो रिमूव करके किसी अच्छे बैकग्राउंड पर लगा सके, ठीक है। तो यहाँ पे हम ग्रीन कलर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, और यहाँ से हम इसको कट करेंगे। अब देखो ये हमारा हो गया। अब एक चीज आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे आपको कोई भी डाउनलोड का ऑप्शन नहीं मिलता है, तो यहाँ पे आप कोई भी एक स्क्रीन रिकॉर्डर डाउनलोड करना, वो आपके मोबाइल में भी हो सकता है, और इसको फुल स्क्रीन में करके यहाँ से इसको डाउनलोड करना, सॉरी स्क्रीन को रिकॉर्ड कर लेना है। जब स्क्रीन रिकॉर्ड हो जाए तो उसको आपको सेव करना है, उसके बाद से वीएन एडिटर ओपन करना है और यहाँ पे आपको न्यू प्रोजेक्ट पर जाके आपको बैकग्राउंड ऐड करना है। बैकग्राउंड आप कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हो, जैसे देखो एक नॉर्मल बैकग्राउंड है, ठीक है। उसके बाद से क्या करेंगे, यहाँ पे इसके साइज को हम थोड़ा सा बड़ा करते हैं। उसके बाद से मीडिया वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ से आपको क्या करना है, जो भी ग्रीन स्क्रीन आपने रिकॉर्ड किया है आपको सिंपल उसको ऐड करना है। जैसे देखो हमने ये वाला ऐड किया है, तो यहाँ इसको ऐड करने के बाद से इसको हम क्रॉप करेंगे और फिर इसका ग्रीन स्क्रीन रिमूव करेंगे। सिंपल से क्रॉप वाले ऑप्शन पे जाएंगे और इसका जो फालतू का पार्ट है उसको हम क्रॉप कर लेंगे।
दोस्तों ये वायरल फ्लैग नेम आर्ट वाले अपनी वीडियो क्रिएट करना चाहते हो तो आज इस वीडियो में बताऊंगा कि आप कैसे क्रिएट कर सकते हो।
उसके बाद से देखो यहाँ पे हम ग्रीन स्क्रीन वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे ग्रीन स्क्रीन सेलेक्ट करके इसको रिमूव करके यहाँ पे हम बैकग्राउंड पे सेट कर देंगे।
और वीडियो को पूरे ध्यान से देखना, एक एक डिटेल्स मैंने वीडियो में बताई है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपकी वीडियो आसानी से रेडी हो जाएगी।
अब देखो इसको आपको एडजस्ट करना है, बाकी ये अपने आप सेट हो जाएगा। इस तरह से आप कोई भी बैकग्राउंड डाउनलोड करना गूगल से और यहाँ पे ग्रीन स्क्रीन की मदद से यहाँ पे फ्लैग के बैकग्राउंड को रिमूव करके वीडियो सेव करना।
तो अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। सबसे पहले पिक्सार्ट एप्लीकेशन ओपन करना, यहाँ पर बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे जाना और यहाँ से कोई सा भी कलर एक बैकग्राउंड।
अब आते हैं अपने एंड वाले पॉइंट पे। यहाँ पे आना है, आपको सर्च करना है गूगल पे।
Rajan edit ये लिख के जैसे आप सर्च करोगे यहाँ पे हमारी वेबसाइट का लिंक मिलेगा आपको फर्स्ट में।
अपन यहाँ से इसको कलर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसको क्रॉप करके थंबनेल का साइज़ का कर लेंगे। ठीक उसके बाद से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जाएँगे और यहाँ पे आपको अपना लिख देना है।
तो जैसे देखो यहाँ पे हम सर्च करेंगे, फर्स्ट वाले लिंक को आपको ओपन करना है।
जैसे यहाँ पे आप ऐसा लिखेंगे और उसके बाद से नीचे आपको फॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप फॉन्ट चेंज कर सकते हो।
यहाँ पे देखो हमारी वेबसाइट पे एक सर्च का ऑप्शन मिलता है, इस पे आप सर्च करना है हीलिंग थाईलैंड, ठीक है। और जैसे आप हीलिंग थाईलैंड लिख के सर्च करोगे यहाँ पे आपको फर्स्ट में एक लिंक मिल जाएगा, उसको ओपन करना।
सिंपल से देखते हैं आप यहाँ पे कुछ अच्छा सा फॉन्ट, ये मुझे सही नहीं लग रहा है। अपन जाएँगे और यहाँ पर सर्च कर लेते हैं सिंपल से हम यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे जाएँगे और यहाँ पे आपको लिख देना है और लिख के सर्च कर देना है।
और यहाँ पे देखो ये वाला टेम्पलेट है, ये यूज करके हमें वीडियो क्रिएट करनी है। तो देखो यहाँ पे एक चीज आपको ध्यान देना है, वीडियो क्रिएट करने से पहले आपका वीपीएन यूज होना चाहिए।
यहाँ पे देखो बहुत सारे फॉन्ट्स मिलेंगे, इनमें जो अच्छा लगे आपको सेलेक्ट करना, मैं ये वाला सेलेक्ट करता हूँ।
जैसे यहाँ पे हमने सुपर वीपीएन यूज करके इसको जर्मनी या फिर सिंगापुर सर्वर से कनेक्ट करा लिया है।
आपने अपना नाम लिख लिया, उसके बाद से आपको डिज़ाइन करना है, डिज़ाइन करना है, फिर सेव करना है।
अभी आपको फिर पेज पे जाके यूज पे क्लिक करना है, फिर आप कैपकट में आओगे, इस तरह का टेम्पलेट दिखेगा, नीचे आपको यूज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद से आपको वो वीडियो सेलेक्ट करनी है जो अभी वीएन एडिटर से एक्सपोर्ट किया।
सेकंड आपको गूगल पे जाना और यहाँ पे आपको सर्च करना है फ्लैग ठीक है। जैसे यहाँ पे लिख के सर्च करोगे, यहाँ पे आपको एक लिंक मिल जाएगा फर्स्ट वाला, आपको इसको ओपन करना है।
और देखो आपकी वीडियो भी इस तरह की रेडी हो जाएगी और इस तरह आप भी आसानी से अपनी वीडियो बना सकते हो।
यहाँ पे आपको पहले ही फ्लैग दिख जाएगा, जैसे देखो ये फ्लैग तो आपको इसको डबल फिंगर से टैप करना है और इसको बीच में।
तो गाइस वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताना।